एक चीज हर हफ्ते घर में अच्छी ये हुई कि सुम्बुल के बेस्ट फ्रेंड और ब्रो फहमान खान शो में दो दिन के लिए आए। सलमान खान से रूबरू भी हुए और इसी बीच सुम्बुल के चेहरे पे आ गई मुस्कुराहट। Hello guys, welcome to your channel. Salman Khan के controversial reality show Bigg Boss 16 TRP के रेस में कमाल दिखा रहा है और इसका पूरा श्रेय कंटेस्टेंट में होने वाली लड़ाइयों और ड्रामों को जाता है। घर के अंदर सबके बीच जिस तरह से चीजों पर लड़ाइयां हो रही हैं, उन्हें देखकर तो कभी-कभी हंसी ही आ जाती है। पिछले दिनों जो कुछ भी ड्रामा घर में देखने को मिला है, यानी कि पहले अर्चना की लड़ाई धनिया पत्ती पर और फिर टीना और शालिन की लड़ाई सुम्बुल से, क्योंकि एक्ट्रेस के पापा ने दोनों को बुरा भला कहा। हालांकि वीकेंड का वार एपिसोड में सलमान खान ने सबकी जमकर क्लास भी लगा दी, लेकिन यही मामला कुछ शांत होता हुआ नहीं नजर आ रहा है। एक चीज इस घर में काफी अच्छी हुई है, सुम्बुल के बेस्ट फ्रेंड और ब्रो फहमान खान शो में दो दिन के लिए जरूर आए हैं। सलमान खान से रूबरू भी हुए वो, और इसी बीच सुम्बुल के चेहरे पर मुस्कुराहट लौटी है। शुरुआत में ही बता दिया गया था कि फहमान खान की एंट्री शो में बतौर वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट के तौर पर हो रही है, लेकिन वो केवल दो दिन के लिए घर के अंदर आएंगे। अब दो दिन बाद जब फहमान खान घर से बाहर आए तो सुम्बुल के लिए ये गुडबाय कहना काफी इमोशनल रहा है। दोनों का इस दौरान का Kiss भी सोशल मीडिया पे खूब चर्चा में बटोर रहा है। फैंस को इनकी बॉन्डिंग से ज्यादा रोमांटिक दोस्ती पसंद आ रही है। तो वही सलमान खान शुक्रवार के वार पर सभी को बताते हैं कि फहमान खान शो में कुछ पल के मेहमान थे। हालांकि वो बतौर वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट नजर आए, लेकिन वो नहीं बने। फहमान खान के अब घर से बाहर जाने का भी समय आ गया है और ये बात सुनकर सुम्बुल काफी हो जाती है इमोशनल। इस दौरान सुम्बुल तौकीर खान अपने बेस्ट फ्रेंड यानी कि फहमान खान को Kiss करते हुए उनकी विदाई करती है। तो दोस्तों, इसको लेकर क्या है आपकी राय? फहमान खान के एंट्री से लेकर उनके एग्जिट को लेकर आप क्या कहेंगे? आपको क्या लगता है कि फहमान खान के Bigg Boss 16 में एंट्री करने के बाद क्या सुम्बुल के बिहेवियर में चेंज आएगा या फिर नहीं? क्या आपको लगता है कि अब शालिन और टीना भी उनसे बचकर खेलेंगे या फिर सुम्बुल अपना गेम खेलती हुई नजर आएंगी? इसको लेकर क्या है आपकी राय? कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।